नमस्ते दोस्तों, और स्वागत है Sartatva चैनल पर। आज का विषय है ऊर्जा चिकित्सा का एक प्राचीन और शक्तिशाली पहलू, चक्र संतुलन। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने अभी तक Sartatva को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमें सब्सक्राइब करें और घंटी दबाएं। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से जानते और समझते हैं क्यों चक्र संतुलन की ऊर्जा को चिकित्सा का चमत्कार कहा जा सकता है।
सदियों से विभिन्न संस्कृतियों में ऊर्जा के प्रवाह को स्वास्थ्य और कल्याण से जोड़ा गया है। चक्र संतुलन इसी अवधारणा पर आधारित है। आइए इस वीडियो में गहराई से जानते हैं कि चक्र क्या होते हैं, वे असंतुलित क्यों होते हैं और चक्र संतुलन किस प्रकार हमारे जीवन में चमत्कार ला सकता है। मानव शरीर को ऊर्जा केंद्रों के एक जटिल नेटवर्क द्वारा संचालित माना जाता है। इन्हीं ऊर्जा केंद्रों को ही चक्र कहा जाता है। आयुर्वेद और योग दर्शन में सात प्रमुख चक्रों का वर्णन मिलता है। ये चक्र रीढ़ की हड्डी के साथ नीचे से ऊपर तक स्थित होते हैं। प्रत्येक चक्र का अपना विशिष्ट रंग, तत्व और कार्य होता है। उदाहरण के लिए मूलाधार चक्र, जो सबसे नीचे स्थित होता है, जड़ता और सुरक्षा का प्रतिनिधित्व करता है। वहीं सहस्रार चक्र, जो सबसे ऊपर होता है, आध्यात्मिक जागृति से जुड़ा हुआ है। चक्र असंतुलित क्यों होते हैं? विभिन्न कारणों से हमारे चक्र असंतुलित हो सकते हैं। भावनात्मक तनाव, अस्वस्थ जीवन शैली, आहार में गड़बड़ी और पर्यावरणीय कारक सभी चक्रों के असंतुलन में योगदान कर सकते हैं। एक असंतुलित चक्र अवरुद्ध हो सकता है, जिससे उससे जुड़े अंगों या भावनात्मक क्षेत्रों में समस्याएं पैदा हो सकती हैं। दूसरी ओर एक अतिसक्रिय चक्र भी हानिकारक हो सकता है। चक्र असंतुलन के कुछ लक्षणों में शामिल हैं: शारीरिक थकान और दर्द, भावनात्मक उथल-पुथल, मानसिक कोहरा और आध्यात्मिक वियोग। चक्र संतुलन के चमत्कार। खुशखबरी यह है कि चक्र संतुलन के विभिन्न तरीकों के माध्यम से हम अपने चक्रों को संतुलित कर सकते हैं। इससे शारीरिक, भावनात्मक और आध्यात्मिक स्तर पर कई लाभ मिलते हैं। चक्र संतुलन के कुछ चमत्कारिक फायदे इस प्रकार हैं। शारीरिक स्वास्थ्य में सुधार। संतुलित चक्र रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा सकते हैं और चोटों से उबरने में सहायता कर सकते हैं।
भावनात्मक संतुलन, चक्र संतुलन से तनाव, चिंता और अवसाद कम हो सकते हैं। मानसिक स्पष्टता, संतुलित चक्र फोकस और एकाग्रता को बढ़ावा दे सकते हैं। आध्यात्मिक विकास, चक्र संतुलन हमें गहरी आत्मजागृति और आध्यात्मिक जुड़ाव प्राप्त करने में मदद करता है। चक्र संतुलन के तरीके। अब सवाल यह उठता है कि हम अपने चक्रों को कैसे संतुलित कर सकते हैं। कई तरह के अभ्यास चक्र संतुलन में सहायक हो सकते हैं। कुछ प्रभावी तरीके हैं। विभिन्न योग आसन और प्राणायाम चक्रों को सक्रिय और संतुलित करने में मदद करते हैं। ध्यान के माध्यम से हम अपने चक्रों पर ध्यान केंद्रित कर सकते हैं और ऊर्जा के प्रवाह को संतुलित कर सकते हैं। विभिन्न क्रिस्टल चक्रों से जुड़े होते हैं और इन्हें शरीर पर रखने से ऊर्जा का संतुलन बनाया जा सकता है। और स्वस्थ आहार, सात्विक भोजन का सेवन चक्रों को कैसे संतुलित करता है? जैसा कि हमने पहले बताया, सात्विक भोजन प्राकृतिक, ताजा और हल्का होता है। यह ऊर्जा के प्रवाह को बढ़ावा देता है और चक्रों को संतुलित करने में मदद करता है। सात्विक भोजन के कुछ विशेष गुण जो चक्रों को संतुलित करते हैं। सात्विक भोजन प्राकृतिक रूप से उगाए गए फल, सब्जियां और साबुत अनाज से बना होता है। ताज़ा भोजन में अधिक ऊर्जा होती है और यह शरीर को पोषण प्रदान करता है। सात्विक भोजन पचाने में आसान होता है और शरीर पर बोझ नहीं डालता। सात्विक भोजन में सकारात्मक ऊर्जा होती है जो मन और शरीर को शांत करती है। कुछ सात्विक खाद्य पदार्थ जो चक्रों के लिए विशेष रूप से लाभदायक हैं। लाल रंग के फल और सब्जियां जैसे टमाटर, चुकंदर और अनार मूलाधार चक्र के लिए लाभदायक हैं। नारंगी रंग के फल और सब्जियां जैसे संतरा, गाजर और शकरकंद स्वाधिष्ठान चक्र के लिए लाभदायक हैं। पीले रंग के फल और सब्जियां जैसे केला, अनानास और हल्दी मणिपुर चक्र के लिए लाभदायक हैं। हरे रंग के फल और सब्जियां जैसे पालक, ब्रोकोली और एवोकैडो अनाहत चक्र के लिए लाभदायक हैं। नीले रंग के फल और सब्जियां जैसे ब्लूबेरी, बैंगन और शलजम विशुद्ध चक्र के लिए लाभदायक होते हैं। बैंगनी रंग के फल और सब्जियां जैसे अंगूर, प्लम और चुकंदर आज्ञा चक्र के लिए लाभदायक होते हैं। और सफेद रंग के फल और सब्जियां जैसे सेब, नारियल और मशरूम सहस्रार चक्र के लिए लाभदायक हैं।
चक्र संतुलन ऊर्जा चिकित्सा का एक महत्वपूर्ण पहलू है। सात्विक भोजन, योग, ध्यान और Crystal Healing जैसे विभिन्न तरीकों के माध्यम से हम अपने चक्रों को संतुलित कर सकते हैं और शारीरिक, भावनात्मक और आध्यात्मिक स्तर पर बेहतर स्वास्थ्य प्राप्त कर सकते हैं।
तो दोस्तों, ये था चक्र संतुलन और ऊर्जा चिकित्सा के चमत्कारों पर एक संक्षिप्त परिचय। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी। अगर आपने ये वीडियो पसंद किया है तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही Sartatva चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप हमारे आने वाले वीडियो से भी ज्ञान प्राप्त कर सकें। आज का हमारा सवाल ये है कि क्या आपने कभी चक्र संतुलन का कोई अभ्यास किया है? कैसा रहा आपका अनुभव? हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, खुश रहें। धन्यवाद।